नमस्कार मित्रों, ये वीडियो है मेरा इस्लामिक टेररिज्म के सॉल्यूशन के ऊपर। इसके पहले का वीडियो था इस्लामिक टेररिज्म के कारणों के ऊपर। कारणों में सबसे बड़ा कारण मैंने बताया कि अमेरिका है वो सऊदी अरेबिया को प्रोटेक्शन देके इस्लामिक टेररिज्म को मदद कर रहा है। सऊदी अरेबिया है वो पैसा भेज रहा है, पाकिस्तान है वो ज़मीन दे रहा है और आदमी दे रहा है, और चीन भी इसमें जुड़ गया है क्योंकि जो इस्लामिक टेररिज्म है उसके दो गुट हो गए। एक है जो कि पूरा सऊदी अरेबिया के कंट्रोल में है और वो अमेरिका का एक तरह का प्यादा है, और दूसरा ग्रुप जो कि अमेरिका के विरोधी है और चीन उसको मदद कर रहा है। और हम उनसे कैसे बचे, यानी उपाय का क्या उपाय है कि हम उनसे बचे। तो उपाय यानी कि हम ऐसे कौन से गैजेट नोटिफिकेशन छपवा सकते हैं कि जिससे, और फिर उसके बाद हम क्या पॉलिसी ले सकते हैं जिससे कि इस्लामिक टेररिज्म है वो देश में कम हो। तो अंत में ये एक तरह का प्रॉक्सी वॉर है, युद्ध है, और वो युद्ध इसलिए हो रहा है क्योंकि हमारी सेना कमजोर है। कमजोर किस सेंस में कि हम पाकिस्तान की सेना को खत्म कर सकते हैं, लेकिन यदि पाकिस्तान की सेना को चीन या अमेरिका दो किसी एक में एक से पूरे पूरी मदद मिलती है, आधुनिक हथियार मिलते हैं, और हमें आधुनिक हथियार टाइम से नहीं मिलते, तो फिर पाकिस्तान की सेना को हम खत्म नहीं कर सकते। और इतना ही नहीं, पाकिस्तान की सेना शायद कलकत्ता और मद्रास तक भी आ सकती है। मैं कोई मजाक नहीं कर रहा, नहीं कोई एग्जाजरेशन कर रहा हूँ, अतिशयोक्ति भी नहीं है कि यदि चीन पाकिस्तान की सेना को पूरे पूरे हथियार देती है, मुंह मांगे हथियार देती है, और उस समय अमेरिका कहता है कि चलो भारत की मदद करेंगे, लेकिन दो महीने बाद, पहले भारत को पूरा चौपट हो जाने दो, उसकी सारी एकड़ी बाहर निकल आएगी, हमारे पांव पड़ेगा, और तब हम उसकी मदद करेंगे ताकि एक बार पूरा कंगाल हो जाए, ताकि हम आसानी से अपनी कंपनियां वहां पे थोप सके, ईसाई धर्म थोप सके। तो ऐसे हालत में अमेरिका यदि मदद नहीं करता है या दो महीने बाद करता है, तो वो दो महीने के अंदर पाकिस्तान की सेना कलकत्ता और मद्रास तक आ सकती है। तो पाकिस्तान को हमारी कमजोरी पता है कि भाई भारत की सेना कमजोर है, और इसलिए पाकिस्तान है वो <clears throat> आतंकवादियों को जमीन दे रहा है और आतंकवादी संगठनों को आदमी दे रहा है, कसब जैसे। मैं एक थोड़ा सा हटके एग्जांपल दूं कि मैक्सिको की हिम्मत है कि 20 15-20 कसब अमेरिका में भेज के 300-400 अमेरिका को अमेरिकनों को मरवा डाले। मैक्सिको और अमेरिका की बॉर्डर भी उतनी खुली है जितनी भारत पाकिस्तान की बॉर्डर। भारत पाकिस्तान की बॉर्डर पे तो फिर भी वो कांटों की वो आ, पूरी बॉर्डर लगाई है, फेंस लगाई है, और लेकिन जो मैक्सिको अमेरिका की बॉर्डर है उसमें जो अधिकतर जगह कोई फेंस नहीं है। लेकिन और मैक्सिको से इलीगल इमिग्रेंट लाखों की तादाद में अमेरिका में आते हैं, लेकिन आतंकवादी नहीं आते, क्योंकि ऐसे 20-25 कसब को भेजने के लिए एक पूरा संगठन चाहिए, उस संगठन को सरकार की मदद चाहिए, और वो संगठन का को वहाँ के राष्ट्रपति का, मेक्सिको के या पाकिस्तान के राष्ट्रपति का या प्रधानमंत्री का आशीर्वाद चाहिए। तो मैक्सिको के राष्ट्रपति की या मैक्सिको के किसी सेनेटर की या किसी ड्रग लॉर्ड की हिम्मत नहीं है कि वो इस तरह से सौ दो सौ आतंकवादियों को ट्रेन करे, पंद्रह बीस को अमेरिका भेजे और सौ दो सौ पाँच सौ अमेरिकनों को मरवा डाले, क्योंकि यदि ऐसा किया तो मैक्सिको की सेना मैक्सिको में घुस के राष्ट्रपति को मैक्सिको के चौराहे के बीचों बीच उसको फांसी पे चढ़ाएगी पब्लिक के सामने, जैसे सद्दाम हुसैन को पब्लिक एग्जीक्यूशन, पब्लिक में फांसी दी। सद्दाम हुसैन को पब्लिक में फांसी दी, यानी वैसे तो चार दीवारी के अंदर फांसी दी थी, लेकिन अमेरिका ने वो जो फांसी देने वाले सिक्योरिटी के लोग थे उन सबको मोबाइल कैमरा दिया ताकि तुम वो मोबाइल पे उसका रिकॉर्ड कर सके कि भाई ये सद्दाम जो पेंडुलम की तरह घूम रहा है वो इस एंगल से कैसा दिखता है, इस एंगल से कैसा दिखता है। इस तरह से तुम जो यूट्यूब पे वीडियो देख रहे हो वो पूरी पूरी अमेरिका के मर्जी से हुई है। यानी वो पब्लिक एग्जीक्यूशन किस सेंस में हुआ कि भले वो कमरे के बंद हुआ, लेकिन पूरी दुनिया ने दूसरे दिन उसके वीडियो देखी और वो वीडियो दिखा के अमेरिका ने दुनिया के जितने भी नेता है, जैसे मनमोहन सिंह है, वाजपेयी है, सबको धमकाया कि यदि तुम्हें अमरीकनों के खिलाफ आवाज खोली, पाकिस्तान के जरदारी हो या फिर ये नवाज शरीफ हो या मुशर्रफ हो या पूरे दुनिया के नेताओं को वीडियो दिखाई और धमकाया कि भाई जिस तरह से सद्दाम ने हमारा विरोध किया, इस तरह से तुमने हमारा विरोध किया, तो देखो सद्दाम को हमने कैसा पेंडुलम बनाया, तुमको भी हम पेंडुलम बना देंगे। तो इस तरह से अमेरिका की सेना में वो ताकत है कि वो मैक्सिको के राष्ट्रपति को या मैक्सिको के सेनेटर को तबाह कर सके, और इसलिए मैक्सिको के राष्ट्रपति या सेनापति की हिम्मत नहीं होती कि इस तरह से 10-15 कसब वो अमेरिका में भेज सके। वो ताकत हमारी सेना में नहीं है, इसलिए मुशर्रफ ने या नवाज शरीफ जो भी है उसने 15-20 कसब को भारत में भेज के बड़े पैमाने पे कत्लेआम किया, और वो आतंकवादियों को कश्मीर में भेजते रहते हैं, हमारे सैनिक मरते रहते हैं। जैसे अभी कुछ ही दिनों पहले दो सैनिकों को हत्या हुई, एक सैनिक का सर काट के पाकिस्तान ले गए, वहां पाकिस्तान में उसको पांच लाख का इनाम दिया गया, और वहां की सरकार जिसने इनाम दिया है उसको अरेस्ट बरेस्ट कुछ नहीं करेगी, क्योंकि वहां के प्रेसिडेंट का, प्राइम मिनिस्टर का सबको ब्लेसिंग है, आशीर्वाद है। तो हम अपनी सेना को मजबूत करेंगे, उसके बाद ही आतंकवाद की लड़ाई खत्म होने वाली है। तब तक स्लो मोशन में चलती जाएगी और कितना भी हम पैसा खर्च करें वो रुकने नहीं वाला। वो एक एग्जांपल दूं कि आपके घर की आप खिड़की दरवाजे सब कुछ बंद कर दो कि ताकि घर में मच्छर ना आए, और बाहर नाला है गंदगी वाला, वो वहां पे मच्छर बनते रहे बनते रहे, तो भाई कभी कभी तो आपको खिड़की खोलनी पड़ेगी, कभी तो दरवाजा खोलना पड़ेगा, और एक मिनट दरवाजा खोला और बीस मच्छर घुस गए। अब आप कैसे इस तरह से मच्छर को रोक सकते हो जब तक कि आप उस नाले की सफाई ना करवाओ। तो इस तरह से अब पाकिस्तान के नाम के गंदे नाले की सफ़ाई करना तो महीने दो महीने का काम है, लेकिन उसको जब तक अमेरिका का या चीन का आशीर्वाद है, तब तक हमारी सेना उस पर हमला नहीं कर सकती। दो वजह है कि पाकिस्तान ने बोला कि अमेरिका ने बोला कि पाकिस्तान पे हमला नहीं करना है और हमने उसकी मर्ज़ी के खिलाफ हमला किया तो क्या परिणाम होगा? कि अमेरिका ने जो भारत को हथियार दिए हैं, अमेरिका उसकी किल स्विच एक्टिवेट कर देगा। आप गूगल करना किल स्विच वेपन्स, तो आपको लिस्ट आएगा कि जितने भी बड़े WEAPON होते हैं, फाइटर प्लेन, टैंक, उसमें किल स्विच होती है जो कि अमेरिका का प्रेसिडेंट उसको एक्टिवेट कर सकता है। वो किल स्विच एक्टिवेट की, यानी वो प्लेन है वो टेक ऑफ़ भी नहीं करेगा, उसके अंदर जो मिसाइल है वो कभी निशाने पे नहीं लगेगा आदि। तो अमेरिका ने, फ्रांस ने, ब्रिटेन ने जितने भी हमें हथियार दिए हैं, हर एक के अंदर वो किल स्विच डाली है। मतलब कॉमन सेंस की बात है, आप किसी देश को प्लेन दोगे तो आप ये नहीं सोचोगे कि भाई किसी दिन ये प्लेन का इस्तेमाल मेरे खिलाफ हो सकता है, और ऐसा हो तो क्या करना चाहिए, कैसे मैं उस प्लेन को आसानी से ज़मीन पे ला सकूँ। और आप इतनी कॉम्प्लिकेटेड मिलो की ये इलेक्ट्रिक सर्किट होती है, उसके अंदर जो इलेक्ट्रिक सर्किट होती है आजकल प्लेन के अंदर, वो आप यदि वायर खींचने शुरू करो उसको एक कोने से दूसरे कोने तक, तो उसकी लंबाई मीलों में जाएगी। तो इतनी कॉम्प्लिकेटेड इलेक्ट्रॉनिक सर्किट में, सेमीकंडक्टर चिप्स में, पीसीबी में बहुत आसान काम है किल स्विच रखना कि सामने वाले को पता भी ना चले कि कहाँ रखी। तो इस तरह से अमेरिका की मर्ज़ी के खिलाफ यदि हमने पाकिस्तान पे हमला किया तो अमेरिका किल स्विच एक्टिवेट करके हमारे हथियारों को नाकाम कर देगा और पाकिस्तान को डबल हथियार देगा तो हमें बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा। उसका एक एग्जाम्पल भी मैं देता हूँ कि 1971 में जब पाकिस्तान को हराया तब इंदिरा गांधी का प्लान यही था कि उस समय जो युद्ध हुआ था वो सिर्फ़ बांग्लादेश की सीमा पे हुआ था, वो युद्ध कश्मीर और राजस्थान और गुजरात की सीमा पे न के बराबर हुआ था। 90-95 परसेंट से भी ज़्यादा युद्ध है वो सिर्फ़ बांग्लादेश की सीमा पे हुआ था, पूर्वी सीमा पे। तो वहाँ पे पाकिस्तान की सेना को पूरी तरह तबाह कर दिया, पाकिस्तान की इकोनॉमी को बहुत बड़ा झटका लगा था, पाकिस्तान की सैनिक लाखों की संख्या में सैनिक वहाँ पे कैप्चर हो गए थे बांग्लादेश में। तो इंदिरा गांधी ने प्लान बनाया कि अब इस्लामाबाद पे, कराची पे, लाहौर पे धावा बोल देते हैं, पाकिस्तान के पाँच टुकड़े कर देते हैं और वो पाकिस्तान के पाँच टुकड़े हो जाए, उसके बाद बांग्लादेश के भी चार टुकड़े कर देंगे और वो टुकड़े अंदर अंदर लड़ते रहेंगे और हमें आसानी से शांति मिल जाएगी। लेकिन दूसरे मिनट जब ये बात छिपी नहीं रहती, क्योंकि इतनी बड़ी संख्या में आप MILITARY मोबिलाइज करोगे तो पूरी दुनिया को, बड़े नेताओं को बात पता लगी जाती है। तो ये प्लान कैबिनेट मीटिंग में डिस्कस हुआ, उसके दूसरे ही दिन रशिया के एम्बेसडर ने इंदिरा गांधी का कांटेक्ट किया कि ये प्लान कैंसिल करो, वरना हम आपको हथियार भेजना बंद कर देंगे। वो क्यों किया उसका साफ़ रीजन था कि ये प्लान जब दुनिया को, बड़े नेताओं को पता चला, पाकिस्तान को पता चला तो उन्होंने अपने सऊदी अरेबिया, उनके जो आका है, दोस्त आका जो भी बोलो, उनको बोला कि भाई हमें बचाओ। तो सऊदी अरेबिया ने रूस को बोला कि आप भारत को रोको। अब रूस अंत में तो अपने हित पहले देखेगा, वो देखेगा कि यदि भारत पाकिस्तान को इस तरह से पूरा खत्म कर देता है तो हमारी ज़रूरत कम हो गई। आज उस समय और आज हमें रूस की ज़रूरत है क्योंकि हमें पाकिस्तान का भय है। वो भय यदि खत्म हो जाता है तो हमें रूस की ज़रूरत कम हो गई। हर एक देश भाई अपनी अपनी सेल्फ इंटरेस्ट पहले सोचेगा, ये मान के चलो। दोस्ती, भाईचारा वो सब एक हद तक ठीक है, लेकिन वो इतने, वो कोई आ, आ, माता और बेटे का रिश्ता नहीं है या भाई बहन जैसा कोई घनिष्ठ रिश्ता नहीं है कि उसके लिए कोई देश अपने दूसरे देश के लिए कुर्बानी दे दे। दूसरा, रूस ने यह भी सोचा कि यदि हम भारत को पाकिस्तान खत्म करने देते हैं तो हमें बड़े पैमाने पे भारत को मदद भेजनी पड़ेगी और इस तरह से हम भारत को मदद की हमने पाकिस्तान को खत्म करने में तो जो पूरा इस्लामिक ब्लॉक है अल्जीरिया, एरिया, मोरक्को से लेके इंडोनेशिया, वो सारा ब्लॉक हमारे खिलाफ हो जाएगा। और वो क्यों भारत के लिए इतने सारे देशों से आ, अपने संबंध बिगाड़े? तो जब सऊदी अरेबिया ने रशिया को बोला कि भाई तुमने यदि भारत को नहीं रोका तो हम पूरा ब्लॉक है वो अमेरिका का हो जाएगा, तो रशिया ने अपने ही देखे, उन्होंने इंदिरा गांधी को कहा कि अपना ये भी प्लान कैंसिल करो पाकिस्तान को तोड़ने का, और इंदिरा गांधी को प्लान कैंसिल करना पड़ा क्योंकि हम रशिया के हथियारों पर निर्भर थे। तो इसी तरह से आज हम अमेरिका के हथियारों पर निर्भर है, ब्रिटेन के, फ्रांस के हथियारों पर निर्भर है, तो उनकी मर्ज़ी के खिलाफ हम कोई बड़ा युद्ध नहीं लड़ सकते। और बड़ा युद्ध नहीं लड़ सकते तब तक पाकिस्तान ये हमारी कमजोरी का फायदा उठा के भेजता जाएगा। तो नतीजा मतलब सॉल्यूशन क्या है कि एक तो हमें अमेरिका सऊदी अरेबिया को प्रोटेक्ट कर रहा है, पाकिस्तान को प्रोटेक्ट कर रहा है, और इसकी वजह से हमारी लड़ाई मुश्किल हो रही है। बॉडी ऑफ इंफॉर्मेशन जो है, पूरी इंफॉर्मेशन हमें भारत के एक एक नागरिक तक पहुंचानी है। तो इसमें पेड मीडिया तो हमारा काम करने नहीं वाला, paid Times of India, paid Indian Express, आ, ये सब हिंदू या जो भी है, क्योंकि उनको तो अमेरिका और चीन से पैसा आता है ये सब बात ना कहने का। जो नेता है उनमें भी हिम्मत नहीं है कि ये बात करे, कोई भी नेता हो, मनमोहन सिंह जैसे दोगलों को छोड़ दो, पर नरेंद्र मोदी में भी हिम्मत नहीं है कि वो अमेरिका के बारे में ये जानकारी एक एक कार्यकर्ता तक, एक एक एक्टिविस्ट तक, एक एक नागरिक तक पहुँचाने की कोशिश करे। देखो, हिम्मत और ताकत में अंतर क्या होता है कि कोई भी आदमी यदि अपनी ताकत के मुताबिक हिम्मत रखता है तो वो तो बिजनेसमैन भी रखता है। भाई अंत में एक एक्टिविस्ट या तो क्रांतिकारी और बिजनेसमैन में फर्क क्या है? क्रांतिकारी यानी वो व्यक्ति जिसे अपनी, जो अपनी औकात से ज्यादा हिम्मत दिखाता हो, और बिजनेसमैन यानी जो कि अपनी औकात के मुताबिक हिम्मत दिखाता हो। अपनी मुता, अपनी औकात के मुताबिक हिम्मत तो हर एक बिजनेसमैन भी दिखाता है। भगत सिंह और जवाहरलाल गांधी में फर्क क्या था कि जवाहरलाल गांधी तो उतनी ही हिम्मत रखते थे जितनी उनकी ताकत थी, जबकि महात्मा भगत सिंह उनको भी अपनी ताकत का अंदाज था कि भाई सामने अंग्रेज है, उनके सामने दो मिनट भी नहीं टिकेंगे, लेकिन उन्होंने अपनी ताकत से ज्यादा हिम्मत बताई। फिर जो दोगले लोग होते हैं वो हमेशा ऐसे क्रांतिकारियों को बेवकूफ कहते हैं। दुरात्मा गांधी ने भी भगत सिंह को बेवकूफ कहा था, पागल आदमी कहा था, मिसगाइडेड यूथ, वो एक्सप्लिसिटली बेवकूफ शब्द तो नहीं बोल सकते, मिसगाइडेड यानी कि बेवकूफ, एक अच्छी भाषा का शब्द हुआ। उन्होंने उधम सिंह को, महात्मा उधम सिंह को पागल आदमी कहा था। जो भी डरपोक व्यक्ति होता है वो हमेशा हिम्मतवान व्यक्ति को हिम्मतवान तो कह नहीं सकता, इसलिए वो उसे पागल कहता है। तो सवाल आता है कि हमारे जितने भी कुर्सी पर बैठे हुए नेता है वो ताकत रखते हैं, हिम्मत रखते हैं, लेकिन वो हिम्मत उतनी दिखाएंगे जितनी उनकी ताकत हो। और ये इंफॉर्मेशन वही आदमी पहुंचा सकता है जो अपनी ताकत से ज्यादा हिम्मत दिखाने को तैयार हो, क्योंकि अमेरिका चाहता नहीं है कि भारत के आम कार्यकर्ताओं को, आम नागरिकों को ये इंफॉर्मेशन मिले कि सऊदी अरेबिया को अमेरिका प्रोटेक्ट कर रहा है और इसलिए सऊदी अरेबिया भारत के आतंकवादियों को पैसा देने की हिम्मत बता रहा है, और अमेरिका पाकिस्तान को प्रोटेक्शन दे रहा है इसलिए पाकिस्तान की हिम्मत होती है भारत में कसब भेजने की और अफजल जैसे लोगों को मदद करने की। तो ये कौन काम कर सकता है ये इंफॉर्मेशन पहुंचाना? तुम्हारे मेरे जैसे छोटे लोग, कि जो रडार में हम इतने छोटे हैं, चींटी की साइज के हैं, कि वो ये बड़े लोगों के रडार में आएंगे नहीं। और जब तक हमारे, और इस तरह से नहीं कि मेरी साइज बड़ी हो, कि मैं बहुत बड़ा हो जाऊं तो बहुत बड़ा हो गया तो, तो मैं रडार में आ जाऊंगा, तो मेरे भी इस तरह से खत्म होने के या मेरे पे दबाव आने के या मुझे रिश्वत देने के चांसेस बढ़ गए। इस तरह के ज्यादा लोगों की संख्या बढ़े। जैसे ये वीडियो है तो मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इसकी अलग-अलग भाषा में अनुवाद करके खुद इसके ऐसे वीडियो बनाओ, तो जैसे इस तरह से इंफॉर्मेशन देने वाले लोगों की संख्या बढ़ेगी, लोगों तक इंफॉर्मेशन जाएगी। तो एक पॉइंट हुआ है, ज्यादा से ज्यादा लोगों तक ये पूरे नेटवर्क का बारे में इंफॉर्मेशन देगी कि देखो अमेरिका प्रोटेक्शन दे रहा है, चाइना हथियार दे रहा है, प्रोटेक्शन भी दे रहा है, अमेरिका सैटेलाइट इंफॉर्मेशन भी दे रहा है, और सऊदी अरेबिया पैसा दे रहा है, और पाकिस्तान है वो जमीन और आदमी भेज रहा है, दे रहा है आतंकवाद के लिए। और सऊदी अरेबिया है वो मदरसाओं को पैसा दे रहा है, सऊदी अरेबिया है वो आ, मीडिया को पैसा दे रहा है, चैनलों को, पेड मीडिया को, और सऊदी अरेबिया नेताओं को पैसा दे रहा है, बीजेपी के सांसद, कांग्रेस के सांसद, कम्युनिस्ट पार्टी के सांसद, और उसके द्वारा, और सऊदी अरेबिया बांग्लादेशियों को भी भारत में घुसाने के लिए पैसा दे रहा है। एक बांग्लादेशी को घुसाने के लिए सऊदी अरेबिया के लोग दस हजार रुपया दे रहा है और कि भाई इस बांग्लादेशी को आप भारत में कहीं सेट कर दो, तो जो ट्रस्ट होते हैं उनके पश्चिम बंगाल में और आसाम में इस तरह से बहुत सारे ट्रस्ट है, उस ट्रस्ट को पर बांग्लादेशी इमिग्रेंट पाँच हज़ार से दस हज़ार रुपए का डोनेशन सऊदी अरेबिया से आता है, ताकि करोड़ों की संख्या में बांग्लादेशी भारत में घुसे तो जब युद्ध के समय उनका उपयोग हो सके। तो हमें ऐसे कौन से कानून डालने चाहिए गैजेट में कि ये रुके? पहले ये इंफॉर्मेशन हमें लाखों लोगों तक पहुंचानी है, तो right to recall Doordarshan chairman से शुरुआत मैं करूँगा। Right to recall Doordarshan chairman आएगा तो एक चैनल जिसको ये सारे इंफॉर्मेशन फ्री में बांटने चाहिए, फ्री में यानी कोई दुनिया में कोई चीज फ्री नहीं होती, लेकिन दूरदर्शन किस सेंस में मैं फ्री बोल रहा हूं कि हम नागरिक दूरदर्शन को टैक्स का पैसा देते हैं और फ्री में जमीन दे रखी है। वो जमीन भी तो हम नागरिकों की है। आप दूरदर्शन की कहीं भी कचहरी देख लो, कब उसने जमीन का पैसा चुकाया? सारी जमीन सेंट्रल गवर्नमेंट ने उसको फोकट में दी है, और सेंट्रल गवर्नमेंट की जमीन यानी हम नागरिक, हम तुम सबकी हुई। तो हमने जमीन का सबसे बड़ा जो खर्चा होता है वो दूरदर्शन को फ्री में दिया है, और उनको सैलरी भी हमारे टैक्स के पैसे आ जाती है, तो वो it is a citizen paid media. लेकिन उसके ऊपर वो करप्शन का पैसा लेके सऊदी अरेबिया हो या मिशनरी हो, जिस जिससे भी पैसा लेके ये सारी इंफॉर्मेशन दबा देते हैं। तो right to recall Doordarshan channel आएगा, दूरदर्शन को पाँच भाग में बांट दो, हर एक का चेयरमैन इंडिपेंडेंट, उसके स्टाफ के ऊपर जूरी सिस्टम, ताकि स्टाफ को भी चेयरमैन दबा ना सके और बाद में पता चला कि स्टाफ यदि भ्रष्ट है तो उसको नौकरी से निकाला जा सके, उसको जेल भेजा जा सके जूरी ट्रायल के द्वारा। तो हमें एक चैनल मिल जाएगी जो कि हमारे पास सारी खबरें पहुँचा रहा है, सारी सच्ची खबरें पहुँचा रहा है, सच्ची और important. Right to recall Doordarshan chairman नहीं आता तब तक क्या करे? तब तक हमें अखबार में एडवर्टाइज देने चाहिए। जैसे मैंने अभी तक मैं पंद्रह एडवर्टाइज दिए, एक एडवर्टाइजमेंट मैंने बांग्लादेशियों के ऊपर दिया था और उसमें साफ साफ लिखा था कि भाई सऊदी अरेबिया है, वो पैसे दे रहा है पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्रियों को, सबको, पटवारी से अरे तहसीलदारों को ट्रस्ट के थ्रू, डायरेक्टली नहीं दे रहा, और वो नेताओं को पैसे दे रहा है, बीजेपी के, कांग्रेस के, सबको, ताकि बांग्लादेशियों को रोकने के लिए जरूरी कानून न बने। तो ये इंफॉर्मेशन अभी हम कैसे दे सकते हैं? अखबारों के एडवर्टाइज के द्वारा। तो ये इंफॉर्मेशन का प्रॉब्लम हुआ। अब हम सेकंड स्टेप में बांग्लादेशियों को कैसे निकाल सकते हैं, क्योंकि जो इस्लामिक टेररिज्म की एक लिंक बांग्लादेश से कैसे जुड़ी है कि बांग्लादेशी बड़े पैमाने पे भारत में नकली करेंसी पहुंचाते हैं और उस नकली करेंसी से आतंकवादियों को फाइनेंशियल स्ट्रेंथ मिलती है। और बांग्लादेशी है वो जब युद्ध शुरू होगा तब लाखों की लाखों नहीं तो हजारों की संख्या में वो बांग्लादेशी भारतीयों पे हमला बोलेंगे। तो बांग्लादेशियों को कैसे निकाले, उस पर मेरी एक पूरी वीडियो है। ये मेरी जो बुक है उसमें चैप्टर भी है, RahulMehta dot com slash three zero one dot H T M. ये जो मेरी किताब है RahulMehta dot com slash three zero one dot H T M, उसमें चैप्टर थर्टी टू, चैप्टर थर्टी थ्री, इसमें मैंने बताया है कि हम कौन कौन से कानूनों से बांग्लादेशियों को निकाल सकते हैं। उसकी शुरुआत आप कर सकते हैं कि एमपी को एसएमएस से ऑर्डर भेजो कि इंडिया में जितने भी India to Bangladesh phone call है या India to Pakistan phone call है, उसकी सारी लिस्ट वेबसाइट पे फोटो के साथ डाल दो कि इतने इतने आदमी हैं जो कि महीने में एक घंटे से ज़्यादा पाकिस्तान या बांग्लादेश से बात कर रहे हैं। फिर थर्ड स्टेप आता है कि हम अपनी सेना कैसे, और उस बांग्लादेशियों को निकालने के लिए और भी मैंने कानून बताए इसमें, वो मेरी वीडियो में मैंने डिटेल में एक्सप्लेन किया है कि किस तरह से हम ब्लड टेस्ट के द्वारा बांग्लादेशियों को आइडेंटिफाई कर सकते हैं और फाइनली किस तरह से नार्को टेस्ट के द्वारा कंफर्मेटरी प्रूफ ला सकते हैं। अब नेक्स्ट स्टेप आता है हम सेना को कैसे मज़बूत करें, और ये कोई आसान काम नहीं है। आसान काम यानी गरीबी दूर करना आसान काम है, चार महीने में हो सकता है। पुलिस का भ्रष्टाचार बहुत आसान काम है, चार छह महीने में हो सकता है। अदालतों का भ्रष्टाचार छह महीने में दूर हो सकता है। एजुकेशन का भ्रष्टाचार छह महीने में दूर हो सकता है। एजुकेशन को इंप्रूव करना साल दो साल का काम है, कोई कोई ये मुश्किल सवाल नहीं है। हर एक आदमी को घर देना वो भी साल दो साल का काम है, कोई मुश्किल काम नहीं है। पर सेना को मज़बूत करना मुश्किल काम है, क्योंकि उसके लिए हमें पहले बड़ी संख्या में उद्योग बढ़ाने पड़ेंगे। आज जो छोटा उद्योगपति है, छोटा उद्योगपति यानी उसकी सिर्फ़ मान लो 10, 15, 20 लोगों की फैक्ट्री है और बस उत, उतनी उसकी कैपेसिटी है फाइनेंशियल या जो भी बोलो, तो वो क्यों ग्रो नहीं कर पा रहा? ग्रो नहीं कर पा रहा, एक तो उसका समय बहुत सारी चीजों में निकल जाता है। कैसी चीजों में कि बहुत सारे गलत कानून है कि ये फ़ाइल करो, ये फ़ाइल करो, ये फ़ाइल करो, ये रिटर्न फ़ाइल करो, प्रोविडेंट फंड का रिटर्न फ़ाइल करो, सर्विस टैक्स का रिटर्न फ़ाइल करो, प्रोफेशनल टैक्स का रिटर्न फ़ाइल करो, इतने सारे उसको रिटर्न फ़ाइल कर रहे हैं कि उसका आधा टाइम उसमें चला जाता है। या उसको कोई सीए रखना पड़ता है तो उसके साथ डील करना और उसको सैलरी देना, तो उसको वो बिज़नेस ओवरहेड हो गया। फिर बहुत सारे अधिकारी उसको आके परेशान करते, उससे रिश्वत मांगते, pollution control board, labour officer, provident fund officer, इस तरह से 15-20 अफसरों की मैं बारात बता सकता हूं आपको, वो बारात लेके आते हैं और पैसा खींच के चले जाते हैं। तो वो ग्रो नहीं कर पाता। और इतना ही नहीं, जब उसको दबाना होता है, कोई बड़ा उद्योगपति पैसा देता है कि भाई ये इतने इतने छोटे उद्योगपति को दबाना है, तो वो अधिकारी फिर पैसा भी नहीं मांगते, सिर्फ उसकी फैक्ट्री बंद कराने के लिए आते हैं। और वो बड़े पैमाने पे भी होता है, जैसे कि अभी ये जो ज्वेलरी एक्सपोर्ट वाले हैं, एसईजेड वाले, उन्होंने फाइनेंस मिनिस्टर को रिश्वत दी तो उसने कस्टम ड्यूटी बढ़ा के 6% कर दी सोने पे, तो जो छोटे ज्वेलर थे उनकी मार्केट धीरे धीरे अब खत्म हो रही है, एक्सपोर्ट मार्केट एक्सपोर्ट मार्केट तो उनके हाथ में से पूरी निकल गई, लोकल मार्केट भी खत्म हो रही है। तो ये गलत कानून और उसके ऊपर ये जो इंस्पेक्टर राज जिसे कहते हैं या इंस्पेक्टर कमिश्नर राज जिसे कहते हैं, वो तो इंस्पेक्टर राज और ये कैसे दूर कर सकते हैं कि बहुत सारे इंस्पेक्टर वो डिपार्टमेंट ही खत्म कर सकते हैं। जैसे प्रोविडेंट फंड का मैंने एक डिटेल में एग्जांपल दिया है कि हम प्रोविडेंट फंड का प्रॉब्लम कैसे कम कर सकते हैं, यानी प्रोविडेंट फंड तो होना ही चाहिए, प्रोविडेंट फंड तो जरूरी है। जो मैंने प्रपोजल दिया है कि एम्प्लॉयर सैलरी देगा और सरकार को बताएगा कि मैंने एम्प्लॉय को सैलरी दी है। अब एम्प्लॉयर की एम्प्लॉय एम्प्लॉय यानी एम्प्लॉय की ज़िम्मेदारी बनेगी कि वो उसकी सैलरी का 15 परसेंट अपने प्रोविडेंट फंड खाते में जमा कराए, जो भी 15 परसेंट दस परसेंट लिमिट जो भी रखी है, और वो नहीं करता है तो सरकार सिर्फ़ एम्प्लॉय को पकड़ेगी, एम्प्लॉयर को नहीं पकड़ेगी। एम्प्लॉयर का उतना ही काम है कि वो पूरी पूरी तनख्वाह चुका दे और जितनी तनख्वाह उसने चुकाई है वो सरकार को उसका रिपोर्टिंग दे दे कि भाई मैंने इस आदमी को इस तारीख पे ये चेक दिया और इतना पैसा मैंने जमा हो गया उसके खाते में। और बाकी प्रोविडेंट यानी प्रोविडेंट फंड की ज़िम्मेदारी सिर्फ़ सरकार की हो गई और उस एम्प्लॉय की हो गई। वो एम्प्लॉय यदि ठीक ठीक से प्रोविडेंट फंड जमा कर रहा है तो उसे कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन एम्प्लॉयर की ज़िम्मेदारी प्रोविडेंट फंड के निकल गई तो अब प्रोविडेंट फंड का इंस्पेक्टर उसको परेशान नहीं कर सकता, उससे रिश्वत नहीं खींच सकता, उसको किसी तरह का रिटर्न नहीं भरना है, वो सारी जिम्मे उसके घंटे इतने बच गए तो वो अपने काम पे फोकस करेगा। फिर इसी तरह से लेबर ट्रायल है तो वो ज्यूरी से होगा। ज्यूरी है वो लेबर कमिश्नर से हमेशा बहुत कम करप्ट होती है। मैं आपको ज्यूरी का रवैया बताऊँ, वो आम आदमी होते हैं, वो क्यों उद्योगपति को गलत परेशान नहीं करते, छोटे उद्योगपति या बड़े उद्योगपति को, क्योंकि उसी तहसील में या उसी ज़िले में रहने वाले बारह आम आदमियों को बुलाया, वो पहले ये सोचेंगे कि भाई गलती किसकी है। यदि उन्हें लगा कि लेबर की गलती है तो उद्योगपति को परेशान नहीं करेंगे। क्यों नहीं करेंगे? लेबर इंस्पेक्टर करेगा। लेबर इंस्पेक्टर ये देखता ही नहीं है कि लेबर की गलती है, उद्योगपति की गलती है, वो तो सीधा उद्योगपति पे हाथ डालता है, सिवा कि उद्योगपति बहुत बड़ी साइज़ का हो कि उद्योगपति उसका गला दबा दे। यदि वो छोटा उद्योगपति है तो लेबर इंस्पेक्टर हमेशा उद्योगपति को पकड़ता है। क्यों? वो दोनों की मानसिकता में मैं अंतर बताता हूँ। जो बारह लोग ज्यूरी से आए वो सोचेंगे कि भाई इस तरह से हमने उद्योगपति को गलत परेशान किया तो ये उद्योग धंधा बंद करके चला जाएगा, एक जाएगा उसको देख के दस लोग चले जाएँगे, तो ज़िले के यूथ है, युवक है, वो बेरोजगार हो जाएँगे, गुंडागर्दी करेंगे, नुकसान ही नुकसान ही नुकसान है। तो इसलिए वो तुरंत वो देखेगा कि भाई यहाँ पे गलती लेबर की है तो उद्योगपति को मुझे कोई फाइन नहीं करना है। जबकि लेबर इंस्पेक्टर क्या सोचता है कि भाई दोनों में से किसके पास पैसा ज़्यादा है, जो आदमी पंद्रह लोगों की, पंद्रह बीस लोगों की फैक्ट्री चला रहा है उसके पास ज़्यादा पैसा है या वो लेबर के पास ज़्यादा पैसा है। लेबर के, ज़ाहिर है जो उद्योगपति है उसके पास ज़्यादा पैसा होगा तो कोई उसको परेशान करो ना, लेबर को परेशान करने से मुझे क्या मिलेगा। ये जो मेंटालिटी होती है सरकारी अधिकारी, खास करके सरकारी अधिकारी जिसके ऊपर RIGHT TO RECALL और जूरी ना हो, वो ये देखता है कि भाई जहाँ पे ज़्यादा पैसा दिखा उस दिशा में वो भागता है। वो फिर जज हो या एमपी एमएलए हो या इंस्पेक्टर हो। और इसमें एमपी एमएलए तो फिर भी थोड़ा थोड़ी बहुत शरीफत दिखाएगा, क्योंकि वो देखता है कि उद्योगपति रहेगा मेरे ज़िले में तो कुछ डेवलपमेंट होगा तो मुझे वोट मिलेंगे। लेकिन इंस्पेक्टर को तो कोई पड़ी नहीं है कि भाई तू उद्योगपति यदि पूरी तरह खत्म भी हो जाता है तो मुझे तो मेरी सैलरी मिलने ही वाली है, और मेरी तो वैसे भी दो तीन साल बाद यहाँ ट्रांसफ़र होने वाली है, मुझे क्या फ़र्क पड़ता है इस एरिया का डेवलपमेंट हो या ना हो। तो इसलिए आज क्या होता है कि लेबर का जो डिस्प्यूट है वो लेबर कोर्ट में जाता है, वहाँ पे जज है वो बिका हुआ है, उसके ऊपर हाई कोर्ट का जज वो तो और भी बिका हुआ है, सुप्रीम कोर्ट के जज तो बात ही मत पूछो, वो तो आठ साल के पे की लड़कियों पे बलात्कार करने वालों को भी बेल दे देते हैं। तो ये पूरी जो है वो एंटी इंडस्ट्रियलिस्ट माइंडसेट है कि भाई किस तरह से छोटे इंडस्ट्रियलिस्टों को लूटा जाए।
जबकि ज्यूरी आएगी वो इतना ही देखेगा कि भाई इंडस्ट्रियलिस्ट की गलती है तो उसको फाइन करो, लेकिन गलती नहीं है तो बिना फिजूल उसको परेशान मत करो। इसलिए जिन जिन देशों में ज्यूरी सिस्टम है लेबर डिस्प्यूट में, वहाँ पे आप देखो तो उद्योग धंधे ज़्यादा चल रहे हैं। तो, तो हाँ और हाँ और उद्योगों से आर्मी कैसे मजबूत होता है कि जितने ज़्यादा उद्योग बढ़ेंगे उतने हम ज़्यादा अच्छी क्वालिटी के गुड्स बना पाएँगे और वो जाके हमारे हथियार बनाने की कैपेबिलिटी को इंप्रूव करते हैं। जो सिविलियन गुड्स की फैक्ट्री है, सिविलियन गुड्स यानी कि ये मान लो ये कैलकुलेटर है, ये कैलकुलेटर की फैक्ट्री एक तरह से हमारे WEAPON इंजीनियर के लिए ट्रेनिंग ग्राउंड है। ट्रेनिंग ग्राउंड कैसे है कि इस तरह से लाखों करोड़ों कैलकुलेटर बनाते हैं इंजीनियर, टेक्नीशियन वगैरह, उसमें छोटी मोटी गलतियाँ की, उनको गलतियाँ पता चली, गलतियाँ उन्होंने सुधारी, वो एक्सपीरियंस उनको काम आएगा और वो एक्सपीरियंस जाके उनको अच्छे वेपन्स बनाने में काम आएगा कि जब वो WEAPON के लिए सर्किट बनाएगा तो उस समय वो गलतियाँ कम करेगा और ज़्यादा एफिशिएंटली काम करेगा। पूरी सिविलियन इंडस्ट्री है वो अमेरिका में पूरी सिविलियन इंडस्ट्री है वो WEAPON बिल्डिंग इंडस्ट्री के लिए एक ट्रेनिंग ग्राउंड का काम करती है। अब ए, तो एक मैंने लेबर का बताया, प्रोविडेंट फंड लेबर, फिर इसी तरह से हर एक डिपार्टमेंट के लिए मैंने अलग अलग रखा है कि पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड तो उस पर जूरी सिस्टम होगी, क्योंकि वहाँ पे जो अफसर जज होता है वो सोचता है कि करने दो ना पॉल्यूशन, मेरा क्या जाता है, मैं तो किसी और एरिया में रहता हूँ। आप देखो जितने भी लेबर ये पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के ऑफिसर होते हैं उनकी ड्यूटी होती है इंडस्ट्रियल एरिया में, पर उनमें से कोई कभी इंडस्ट्रियल एरिया में घर बंगलो नहीं लेता, अपना फ्लैट बंगलो फ्लैट फ्लैट बंगलो लेते हैं कोई पॉश एरिया में जहाँ के आसपास कहीं इंडस्ट्री नहीं होती है। हाईकोर्ट के न्यायाधीशों ने जितनी भी इंडस्ट्री थी वो सारी उन्होंने दूसरे एरिया में खिसकवा दी कि भाई उनके एरिया के आसपास कहीं इंडस्ट्री नहीं होनी चाहिए ताकि पानी पॉल्यूटेड ना हो, हवा पॉल्यूटेड ना हो, और बाकी जो लेबर एरिया है, जो इंडस्ट्रियल एरिया है, वहाँ पे जितना पॉल्यूशन करो हमको हफ्ता पहुँचा दो बस। जबकि जब जूरी आएगी तो वो देखेगी भाई मुझे तो इसी एरिया में रहना है जहाँ के पास में फैक्ट्री है, क्योंकि उनके पास तो करोड़ों रुपया नहीं है कि किसी दूर जाके वो बंगलो ले और फिर वहाँ से रोज पच्चीस लाख की गाड़ी में आए और वापस जाए, तो उनको वहीं रहना है। तो वो इतना देखेगी कि भाई ये बहुत ज़्यादा पॉल्यूशन कर रहा है, इसको बंद रखो। एट द सेम टाइम इसके साथ साथ वो क्या देखेगी, भाई इतना उसको मत सताओ कि वो फैक्ट्री बंद करके चला जाए, क्योंकि फैक्ट्री बंद करके चला गया तो फिर एम्प्लॉयमेंट कौन देगा, एम्प्लॉयमेंट नहीं होगी तो गुंडागर्दी बढ़ेगी। तो इस तरह से इंडस्ट्रियलिस्ट की जो पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड आज बिना फिजूल की प्रॉब्लम खड़ी कर रहा है वो भी कम हो जाएगी। फिर एनवायरमेंट के नाम पे आजकल छोटे उद्योगों को दबाया जा रहा है, वो एक बहुत बड़ी लॉबी है जिसको चाइना और अमेरिका दोनों पैसा दे रहे हैं। ये एनवायरमेंट के नाम पे, ह्यूमन राइट्स के नाम पे इन लॉबियों को पैसा देते हैं ताकि वो उल्टे सीधे केस फाइल करे और फिर जज को पैसा देते हैं कि जा तू स्टे ऑर्डर डाल दे। यानी स्टे ऑर्डर डाल दिया, यानी कभी कभी तो 40 साल तक स्टे ऑर्डर उठते नहीं है। जैसे नर्मदा पे स्टे ऑर्डर डाला था, नर्मदा डैम पे आदिवासी विस्थापितों के नाम पे, तो 40 साल तक वो स्टे ऑर्डर चलता रहा, 40 साल तक डैम का काम रुका रहा। <clears throat> तो इस तरह से ये जब सारी चीजें RIGHT TO RECALL और जूरी सिस्टम के अंडर में आ जाएगी तो उद्योग बढ़ेंगे और उद्योग बनेंगे तो हमारी सेना मजबूत होगी।
फिर बात आती है कि सेना मज़बूत होने के बाद हम बड़े पैमाने पे हथियार बनाए। अब हम जो दूसरे देश जो कि पाकिस्तान वगैरह की, पाकिस्तान की मदद करें, उनको कैसे रोके? तो सबसे पहले समस्या आती है जैसे कि ब्रिटेन है। ब्रिटेन भी पाकिस्तान को काफ़ी मदद करता है, उसको कैसे रोका जाए कि हम ब्रिटेन को बोल सकते हैं कि तुमने यदि पाकिस्तान को मदद नहीं रोकी तो हम आयरिश रिपब्लिकन आर्मी को मदद करेंगे। देखो, जैसे के तैसा इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में पुलिस और जज जैसा कोई है नहीं, कोई अदालत नहीं है, सिर्फ़ गुंडे ही गुंडे हैं। एक बात मान के चलो, दुनिया पिछले पाँच हज़ार साल से ऐसे ही चल रही है कि मज़बूत मछली है वो छोटी मछली को खा जाएगी, यदि कमज़ोर मछली को खा जाएगी, यदि कमज़ोर मछली को बचना है तो उसे मज़बूत बनना पड़ेगा और उसको भी दांत दिखाने पड़ेंगे और दांत का कभी-कभी उपयोग भी करना पड़ेगा ताकि वो मज़बूत मछली उससे कम से कम दूर रहे, उसको छेड़े नहीं। तो जब तक भारत ब्रिटेन को नुकसान नहीं पहुंचाता, ब्रिटेन है वो भारत को नुकसान पहुँचाने की प्रक्रिया चालू रखेगा। या तो हम उसके गुलाम बन जाए, दो दो में से एक है, या तो हम अमेरिका के गुलाम बन जाए या चीन को गुलाम बन जाए या ब्रिटेन के गुलाम बन जाए, तो वो हमको परेशान करना छोड़ देगा। लेकिन या हम उसको नुकसान पहुंचाए, तो हम उसे नुकसान कैसे पहुँचा सकते हैं कि हम उनके जो दुश्मन है उनको मदद करें, जो भी दुश्मन है। फिर अमेरिका को हम कैसे दबा सकते हैं कि क्यूबा को ऑफ़र करेगी भाई तुम्हें कितने WEAPON चाहिए, न्यूक्लियर चाहिए, केमिकल चाहिए, बायोलॉजिकल चाहिए, जो WEAPON चाहिए, फाइटर प्लेन चाहिए। पहले तो हमें फाइटर प्लेन्स बनाना आना चाहिए। हम फ्रांस से फाइटर प्लेन खरीद के क्यूबा भेजेंगे तो वो क्यूबा में चलने ही नहीं वाला। फ्रांस वाला दूसरी मिनट उसका किल स्विच ऑन कर देगा, वो प्लेन टेक ऑफ़ ही नहीं करेगा। तो क्यूबा वाला हमसे वो प्लेन लेगा ही नहीं यदि वो मेड इन फ्रांस है। यदि वो मेड इन हंड्रेड परसेंट है तो ही क्यूबा वाला हमसे प्लेन लेगा। फिर क्यूबा, फिर वेनेजुएला, जितने भी देश है लैटिन अमेरिका में कंट्री में, उनको हम हथियार बेचना शुरू करें। फिर जो उनके फॉल्ट्स है, जैसे कि वहाँ पे बड़े पैमाने पे अफ्रीकन अमेरिकन पे दमन हो रहा है, वो एक पूरी सिस्टमेटिक स्ट्रेटेजी है, वो मैं किसी और वीडियो में करूँगा क्योंकि वो उनकी समस्या है, उसका उपाय ढूँढने में मुझे कोई इंटरेस्ट भी नहीं है। वो 300-400 साल पुरानी समस्या है कि जब वो अफ्रीका से लोगों को गुलाम बना के लाए थे और उसके बाद भी आज भी उन्हें इक्वालिटी का स्टेटस कागज़ पे है, भले एक ओबामा प्रेसिडेंट बन गया, पर आप वहाँ का प्रिजन स्टेटस देखो तो अफ्रीकन अमेरिकन की आबादी है 12-15 परसेंट और प्रिजन में उनकी आबादी है 70 परसेंट। और किस तरह से उनको इतने बड़े पैमाने पे प्रिजन में, ऐसा नहीं है कि वो सब वायलेंट है, उनके पास एक मिलीग्राम ड्रग्स बनता है, मिलता है, कोकेन या कुछ भी, सीधे सात साल की जेल। वॉर ऑन ड्रग्स के द्वारा वो बड़े पैमाने पे अफ्रीकन अमेरिकनों को जेल भेजते हैं और अफ्रीकन अमेरिकन की स्थिति ना सुधरे इसलिए वो बड़े पैमाने पे मैक्सिकन को देश में घुसने देते हैं। मतलब अफ्रीकन अमेरिकन के पास एजुकेशन कम है, एजुकेशन कम है इसलिए वो मिनियल लेबर करता है। मिलियन लेबर यानी खेतों में काम करता है, कहीं सफाई करता है या तो फैक्ट्री में लेबर का काम करता है।
यदि उसकी सैलरी बढ़ी तो वो अपने बच्चे को अच्छा एजुकेशन दे पाएगा, वो खुद भी थोड़ी बहुत ट्रेनिंग लेगा, लेबर है वो टेक्नीशियन हो जाएगा, खेत में काम करता है वो लेबर हो जाएगा, इंडस्ट्रियल लेबर हो जाएगा। तो यदि उसकी सैलरी बढ़ी तो उसको वो उसकी इकोनॉमिक उसका इकोनॉमिक स्टैंडर्ड बढ़ेगा उसी जनरेशन में या तो नेक्स्ट जनरेशन में, तो वो वहाँ के जो गोरे हैं उनसे कॉम्पीट करेगा। तो वो ना करे इसलिए कैसे उसको दबा के रखे, एक तो बड़े पैमाने पे उसको जेल भेज दो अनाप शनाप इल्जाम लगा के, और बड़े पैमाने पे मैक्सिको का जो हिस्पैनिक लेबर बोलते हैं, मैक्सिको से लेबर आने दो ताकि लेबर की सैलरी कभी बढ़े ही नहीं। यदि जितने भी गैर कानूनी मैक्सिकन है वहाँ अमेरिका के खेतों में लेबर है एक घंटे का एक डॉलर, यदि सारे मैक्सिकनों को निकाल दिया जाए तो सीधा वेज बढ़ जाएगा एक घंटे का सात डॉलर, आठ डॉलर, दस डॉलर। तो वहाँ के अफ्रीकन अमेरिकनों को जो कि घंटे के सिर्फ पाँच छह सात डॉलर कमाते हैं, सीधी उनकी सैलरी किसी की सात डॉलर से बढ़ के दस डॉलर हो जाएगी, दस डॉलर वाला उसकी सैलरी बीस डॉलर हो जाएगी, तो उनके बच्चों का एजुकेशन बढ़ जाएगा, उनकी भी ट्रेनिंग बढ़ जाएगी, तो वो ऊपर आ जाएँगे। तो वो नहीं होने देता। ये सारी इंफॉर्मेशन हम उन्हें पहुंचाना शुरू करें कि भाई कैसे आप मैक्सिकनों को रोक सकते हो, गैर कानूनी इमिग्रेंट्स को कैसे आप उन्हें भगा सकते हो, और फिर हम उन्हें इस बात से अवगत कराए अफ्रीकन अमेरिकनों को कि भाई तुम्हारे तुम्हें स्वतंत्रता तभी मिलेगी जब तुम अलग देश मांगते हो। यानी कि जितने भी अफ्रीकन अमेरिकन है वो सारे वेस्ट कोस्ट पे चले जाए और वेस्ट कोस्ट का 15-20 परसेंट जो भी उनकी आबादी है, 15 परसेंट, वो 15 परसेंट हिस्सा एक अलग राष्ट्र बन जाए, अफ्रीका अमेरिका या जो भी उन्हें कहना है, और तभी उनको सच्ची आज़ादी मिलेगी। ये बात से हम उन्हें अवगत करा सकते हैं। और ये हमने किया तो अपने आप अमेरिका पाकिस्तान को मदद करना बंद कर देगा, और पाकिस्तान एक बार अमेरिका को मदद करना बंद करेगा तो पाकिस्तान की ताकत आधी हो गई। फिर सवाल आता है कि पाकिस्तान को, जैसे मैंने कहा कि मदद करने वाले तीन देश है, सऊदी अरेबिया, अमेरिका, ब्रिटेन और चाइना, चार देश हुए। ब्रिटेन और अमेरिका को मैं एक मान के चलता हूँ, for all practical purpose they are one country, NATO जिसको बोल सकते हैं। अब हम चाइना को कैसे रुकवा सकते हैं कि चाइना में भी अलगाववाद, सेपरेशनिज्म की प्रॉब्लम है। तिब्बत, चाइनीज, कजाकिस्तान और तीन चार एरिया है, आ, मैं नाम भूल गया उसके, वो जो ऑटोनोमस रीजन बोलते हैं चाइना के अंदर उसको, वहाँ पे अलगाववाद की प्रक्रिया को हम बढ़ावा दे सकते हैं। और एक पॉइंट के बाद जब हम बढ़ावा देंगे उनको तो चाइना भी संभल जाएगा कि भाई अब हमने ज़्यादा, अब हमने पाकिस्तान को मदद की भारत के अंदर आतंकवाद भेजने में, तो जितने भारत के मरेंगे उतने ही लोग चीन में मरेंगे, तो वो पाकिस्तान को मदद करना बंद कर देगा, तो पाकिस्तान का एक साथी इस तरह से कम हो गया। अब बात बतती है सऊदी अरेबिया की, वो तो बहुत कमजोर राष्ट्र है। जैसा मैंने आपको बताया कि सऊदी अरेबिया के अंदर पाँचवें नंबर पर या छठे नंबर पर शक्तिशाली सेना सऊदी अरेबिया की है। सबसे शक्तिशाली सेना है वहाँ की अमेरिका की, जिसकी सेना शक्ति होगी सऊदी अरेबिया की सेना से शायद 500 गुना ज़्यादा। उसके बाद आता है ब्रिटेन का नंबर, फिर आता है फ्रांस का नंबर, फिर जर्मनी और ऐसा कहते हैं साउथ कोरिया की सेना, जो कि सिर्फ़ टोकन है। टोकन यानी साउथ कोरिया ये दिखाना चाहती थी कि वो अमेरिका के साथ ही, इसलिए उसने थोड़े बहुत सैनिक भेजे। तो उनके सैनिकों की ताकत भी सऊदी अरेबिया की सेना के से ज़्यादा है। वो दो दिन के अंदर साउथ कोरिया, सऊदी अरेबिया की पूरी सेना खत्म कर दे। यानी सऊदी अरेबिया बहुत कमज़ोर राष्ट्र है। एक बार अमेरिका का कवच हट जाए उसको, उसके बाद वो अपने आप पाकिस्तान को मदद करने भेज देगा। और मान लो फिर भी उसने यदि बात नहीं मानी तो सऊदी अरेबिया के दक्षिण में गरीब राष्ट्र है यमन और ओमान। वहाँ की आबादी बहुत ज़्यादा है और वहाँ पे पेट्रोल बहुत कम मिलता है, इसलिए वहाँ पे गरीबी बहुत ज़्यादा है। तो उनको हम इस बात से अवगत करा सकते हैं कि सऊदी अरेबिया का जो पेट्रोल है उस पर आपका नेचुरल राइट है। और इस तरह से हम उन्हें उनका जो नेचुरल राइट है, जो कि सऊदी अरेबिया, कुवैत का, दुबई का जो पेट्रोल है, उन पे उनका नेचुरल राइट है, वो नेचुरल राइट प्राप्त करने में उनकी थोड़ी बहुत भी मदद कर दे तो सऊदी अरेबिया दूसरे दिन पाकिस्तान की मदद करना भेज देगा। एक बार जब पाकिस्तान को ये तीन देश मदद करना बंद कर दे, चीन, सऊदी अरेबिया और ये ब्रिटेन, अमेरिका, नेटो, ये तीन देश मदद करना बंद कर दे, उसके बाद पाकिस्तान के पाँच टुकड़े करना कोई बड़ी बात नहीं है। बहुत आसान काम है। उसके पाँच टुकड़े कर सकते हैं और एक टुकड़ा पीओ पीओके है वो कश्मीर में मिक्स हो सकता है और बाकी चार टुकड़े अंदर अंदर झगड़ते रहेंगे और फिर हमें कोई परेशान करने नहीं आएगा। तो इस तरह से हम टेररिज्म के प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। धन्यवाद।